हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं sanju srivastav tecnical चैनल। चलिए इस बोर्ड में जो फाइव पिन साकेट लगा हुआ है, इसमें बताएँगे किस किस टर्मिनल में न्यूट्रल का और फेस का वायर जोड़ा जाता है। इस तरह वीडियो हमारा देखने के लिए पूरा वॉच कीजिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करना ना भूलें। देखिए फाइव पिन साकेट है और इसमें कनेक्शन करने के लिए तीन टर्मिनल दिया हुआ है, जिसमें देखिए इसमें लिखा हुआ है यल लिखा हुआ है, यल पॉइंट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर फेस का वायर जोड़ेंगे। और यहाँ पर यल लिखा हुआ है, देखिए ध्यान से यल लिखा हुआ है, तो यहाँ पर न्यूट्रल का वायर जोड़ेंगे। और ये तीसरा वाला पॉइंट है, ये अर्थ के लिए है, जो ग्राउंड से लिया जाता है, इसी में जोड़ दिया जाता है। और उसके बाद देखिए इस बोर्ड में मल्टी ये वोल्ट मीटर लगा हुआ है, इंडिकेटर लगा हुआ है, फाइव पिन साकेट लगा हुआ है, स्विच लगा हुआ है। और इसमें देखिए वोल्टेज बता रहा है दो सौ से थोड़ा कम है। और वायरिंग का देखिए, किसी भी बोर्ड का वायरिंग करने के लिए तीन नियम होता है। तीन नियम यदि आपको मालूम हो जाएगा तो कितना भी छोटा से बड़ा बोर्ड होगा आप वायरिंग कर लेंगे, चाहे जितना भी स्विच साकेट इंडिकेटर लगा होगा सबका कनेक्शन कर लेंगे। पहला नियम होता है सर्वप्रथम न्यूट्रल के वायर को सभी उपकरण के एक एक पॉइंट में डायरेक्ट जोड़ेंगे। और दूसरा नियम होता है फेस के वायर को सभी स्विच के निचले टर्मिनल में जोड़ेंगे। जैसे इसमें एक स्विच लगा हुआ है तो इसके निचले टर्मिनल में जोड़ेंगे। और ये उपकरण है फाइव पिन साकेट, वोल्ट मीटर है, वोल्ट मीटर तो डायरेक्ट इसमें फेस का कनेक्शन जोड़ेंगे। उसके बाद तीसरा नियम होता है स्विचों का बचा हुआ एक एक पॉइंट और उपकरण का बचा हुआ एक एक पॉइंट को डायरेक्ट जोड़ेंगे। अब देखिए इस स्विच का एक पॉइंट बचा है, और दो फाइव पिन साकेट है, ये दोनों को चालू बंद करना है इसी स्विच से, एक ही स्विच से। तो इसके बचे हुए पॉइंट से दोनों फाइव पिन साकेट के बचे हुए एक एक पॉइंट को डायरेक्ट जोड़ देंगे। इस तरह कनेक्शन होता है। हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।